हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है SAURABH यादव। आप देख रहे हैं Tech Guru SAURABH Hindi channel। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि vivo का जो फ़ोन होता है, ये मॉडल है Vivo 83, ये जो है बहुत ज़्यादा हैंग हो रहा है। तो सबसे अच्छा ये आपको रास्ता है कि आपका जो डाटा है वो सारा बैकअप में लेने के बाद इसको जो है हम फॉर्मेट या Reset कैसे करना है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ से इसकी जो है सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से आप जो है मोर सेटिंग में जाएंगे। मोर सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से जो है आप बैकअप एंड Reset में जाएंगे। बैकअप एंड Reset में जाने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि लिखा हुआ है erase all data. Erase all data में जो है क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फॉर्मेट फ़ोन में जो है चेक कर देंगे और यहाँ पे जो है क्लियर नाउ में क्लिक करेंगे। यहाँ से आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है erase all your personal data and downloaded apps, this action is irreversible, मतलब जो भी आपका डाटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा। तो अगर आप आ, सारे डाटे को जो है डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आपने जो है Erase एवरीथिंग में क्लिक करना है। तो यहाँ से Erase एवरीथिंग में जो मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम Erase All Data में जो है क्लिक कर देंगे तो ये फ़ोन जो है ऑटोमेटिक रिस्टार्ट होगा। रिस्टार्ट होने तक हम वेट कर लेते हैं। ये दोबारा से ऑन हो रहा है। अब ये जो है सारा फॉर्मेट हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो लिखा हुआ है wiping data, please do not perform any operation, तो इसको हम जो है वेट कर लेते हैं। उसके बाद अभी दोबारा से फिर स्टार्ट होगा। ये दोबारा से स्टार्ट हुआ है। सबसे पहले जो रिस्टार्ट हुआ था वो था डाटा जो है डिलीट हुआ है और दोबारा से जो है रिस्टार्ट हो रहा है नए सेटअप से द्वारा। इसका ये बेनिफिट होगा कि जैसे हमारा नया फ़ोन होता है उस तरीके से बिल्कुल स्मूथ चलने लगता है। सारी जो है टेम्परेरी जो फाइलें होती हैं वो डिलीट हो जाती हैं।
अब ये सारा डाटा जो है डिलीट हो रहा है। उसके बाद कुछ समय वेट करने के बाद आपको इस तरीके का जो है इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ से आपने क्या करना है, सेटअप योर फ़ोन में क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करना है। उसके बाद इंडिया ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा, वहाँ से जो है नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप देखेंगे कि इनके कुछ जो है टर्म एंड कंडीशन होते हैं, तो उसको हमें जो है यहाँ पे एग्री करना है। तो यहाँ से मैं एग्री में क्लिक कर देता हूँ। जैसे एग्री में क्लिक करेंगे तो ये जो है वाईफाई कोई कनेक्ट है तो उसको जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसको मैं स्किप कर देता हूँ अभी के लिए। जैसे ही इसको स्किप करेंगे कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ से जो है हम बिल्कुल नीचे आएंगे। यहाँ जैसे ही नीचे करेंगे तो यहाँ से जो है रिसेप्ट आ जाएगा। इस रिसेप्ट में जो है मैं क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ से आपने क्या करना है, नेक्स्ट में क्लिक करना है। उसके बाद ये जो है अगर आप फेस लॉक लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको स्किप कर देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद अगर आप जो है डाटा या दूसरे फ़ोन से लेना चाहते हैं या आपका जो है बैकअप कोई फ़ाइल है वो लेना चाहते हैं तो आप जो है इंपोर्ट में क्लिक करने के, नहीं तो इसको जो है स्किप कर देंगे। स्किप करने के बाद यहाँ पे आपको जो है स्क्रीन दिखाई देगी कॉन्ग्रेचुलेशन की। तो यहाँ पे यूज़ नाउ में क्लिक करेंगे। यूज़ नाउ में जैसे ही क्लिक करेंगे आपको फ़ोन जो है रिस्टार्ट हो चुका है। स्क्रीन जो है लोड हो रही है, स्क्रीन लोड हो गया, मतलब आपका जो फ़ोन है पूरी तरीके से जो फॉर्मेट हो चुका है, बिल्कुल जैसे हमारा न्यू फ़ोन होता है उस तरीके का फ़ोन हो गया है। तो अभी ये लोड हो रहा है। अभी यहाँ पे देखेंगे कि सामने जो है आपको सेटिंग दिखाई दे रही है।
को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे सामने जो है सेटिंग आ रही है, सेटिंग को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आएंगे सिस्टम अपडेट। सिस्टम अपडेट जैसे आएगा तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि इस तरीके का जो इंटरफेस दिखाई दे रहा, this system is already the latest version. तो उसके बाद यहाँ से हम देखेंगे सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद लोकल अपग्रेड, तो यहाँ पे भी कोई अवेलेबल नहीं है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.